जय Hind friends, good morning. Defence commando channel में आप सभी को स्वागत है। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको Bihar police Bihar police mobile squad और बिहार होम गार्ड्स में जितने भी कैंडिडेट को आपको Scrutiny के लिए बुलाया गया है, उससे रिलेटेड मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं कि आखिर ये Scrutiny क्या होती है और क्यों कैंडिडेट को बुलाए जाते हैं आपको CSBC. तो ये नया मामला नहीं है, इससे पहले भी आपको CSBC ने 2017 वैकेंसी जो आई थी 2018 बैच वाले की, उसमें आपको भी, उसमें भी बहुत ऐसे फिजिकल एग्जाम पास कर किए थे जिन कैंडिडेट को Scrutiny के लिए बुलाया गया था। तो आपको 114 कैंडिडेट को बुलाया गया है आपको, जो चार सौ छियानवे पोस्ट के लिए जो वैकेंसी आई थी बिहार पुलिस मोबाइल स्क्वाड में, और आपको सात कैंडिडेट को बिहार होम गार्ड्स में जो आपको चालक की वैकेंसी आई है उसमें आपको बुलाया गया है। और आपको बिहार पुलिस में जो आपको विज्ञापन संख्या दो अब्लिक दो हज़ार उन्नीस में आपको जो कैंडिडेट को बुलाया गया Scrutiny के लिए, और आपको इसमें ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पोस्ट है। तो इससे रिलेटेड मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं कि आपको बिहार, इस बिहार पुलिस CSBC ने आपको क्यों Scrutiny के लिए और कौन से कैंडिडेट को बुलाते हैं वहाँ पे। तो जितनी भी कैंडिडेट के नाम और रोल नंबर आपको Scrutiny पीडीएफ में दिया गया, उनको डरने की ज़रूरत नहीं है। उन कैंडिडेट को वहाँ पे बुलाया जाता है कि आपको री जो आपको है ना डॉक्यूमेंट्स का Verification होता है, और वहाँ पे आपके अगर सिग्नेचर मैच नहीं होते हैं, जल्दबाजी में बहुत ऐसे कैंडिडेट है जो सिग्नेचर या तो वो पहले जैसा नहीं कर पाते या फिर सिग्नेचर चेंज कर देते हैं। तो आप सभी कैंडिडेट से अनुरोध है कि जो एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय जो सिग्नेचर आप डालते हैं वही सिग्नेचर आप हमेशा पूरी वैकेंसीज में कीजिएगा, चाहे वो आपके किसी भी प्रकार की वैकेंसीज हो। अगर आपको वैकेंसीज में सिग्नेचर चेंज करते हैं तो फिर आपका री डॉक्यूमेंट्स Verification में आपको फिर से बुलाया जाता है। और दूसरी बात, मैं बार बार आपको बहुत ऐसे कैंडिडेट को बोला था कि आपको जातीय वासीय आय जो है आपको करेंट रखना है, वो आपको साल भर के अंदर का ही होना चाहिए या सिक्स मंथ के अंदर का है तो और भी बेटर है। और ख़ास करके उन कैंडिडेट को भी मैंने आपको फिर से मतलब सजेस्ट करना चाहता हूँ, सुझाव देना चाहता हूँ कि किसी भी बहाली में आप जाएँ तो आपके जो भी फ़ोटो दे रहे हैं वो स्पष्ट रूप से आपके फेस से मिलना मिलता होना चाहिए, ठीक है। अगर फेस से नहीं मिलता तो इसमें भी प्रॉब्लम्स हो जाती है, कोई चेंजेस नहीं होना चाहिए। दो मंथ के अंदर का फोटोग्राफ लेकर के जो भी कैंडिडेट को बुलाया गया फिर से जाएंगे, और किसी भी प्रकार की अगर उसको डॉक्यूमेंट्स में प्रॉब्लम लगता है CSBC को, तो उन्हीं कैंडिडेट को Scrutiny के लिए बुलाया जाता है। और जो फोटो आप ले जाइएगा उसमें दोनों कान आपका स्पष्ट रूप से दिखाई देना चाहिए, ये नहीं कि आपको जैसे तैसे फ़ोटो खींच लिए। अगर आर्मी का जो भी कैंडिडेट गया होगा तो उनको तो ये ज़रूर मालूम होगा कि उनको जो डॉक्यूमेंट्स लिए जाते हैं, जो फ़ोटो लिए जाते हैं, वो निगेटिव टाइप का फ़ोटो रहता है या ना था, वो फ़ोटो आपको अच्छा तरह से सुस्पष्ट रूप से दिखाई देना चाहिए। दूसरी बात है कि जो कैंडिडेट डॉक्यूमेंट्स में किसी प्रकार की प्रॉब्लम्स है, स्पेलिंग एरर की, अगर आपके स्पेलिंग में प्रॉब्लम है, जैसे मान लीजिए कि मेरा नाम संजीत कुमार है, तो बहुत ऐसे candidate S A N J I T लिखते हैं और बहुत ऐसे कैंडिडेट है जो S A N J double E T लिखते हैं। तो जब इसमें अगर कन्फ्यूजन हो जाता है, जैसे ई की जगह आई कर देता है अगर आपको बोर्ड में, जिस बोर्ड से आप एग्जाम दिए हैं, तो आपको एक एफिडेविट करवाने की ज़रूरत है उन कैंडिडेट को जिनके किसी भी प्रकार के डॉक्यूमेंट्स में प्रॉब्लम है, उनको एफिडेविट बनवाना पड़ता है। और एफिडेविट कहाँ बनेगा, तो आपको 200 से 250 के खर्च पे किसी भी आप वकील से मिल के, चाहे अनुमंडल लेवल का हो या जिले लेवल का हो, बट आपका जो प्रॉब्लम्स है वो उसमें सुस्पष्ट रूप से दर्शाया गया हो, अन्यथा आपको एफिडेविट का वैल्यू नहीं दिया जाएगा, आपको वहाँ भी डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो जितने भी कैंडिडेट को बुलाया गया है, जितने भी आप डॉक्यूमेंट्स आपने फिजिकल एग्जाम में दिए थे गर्दनी बाग पटना में, उससे रिलेटेड आप सारी डॉक्यूमेंट्स मूल प्रमाण पत्र और जीरोक्स पेपर के साथ, और ख़ास करके आप एक आईडी प्रूफ जरूर रख ले, वोटर आईडी कार्ड हो या आधार कार्ड हो, आधार कार्ड आप खास करके रख ले, और जहां भी प्रॉब्लम्स हो आप जल्द से जल्द एफिडेविट करा ले, क्योंकि आपके पास समय भी कम है। छः आज से सात दिन के बाद आपका Scrutiny होने वाला है, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। जो भी कैंडिडेट अगर सही तरीके से फिजिकल एग्जाम दिए हैं तो उनको बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। वही है जो डॉक्यूमेंट्स में प्रॉब्लम होता है तो उसको फिर से री डॉक्यूमेंट्स Verification के लिए वहाँ पे बुलाया जाता है। तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर के कोई भी डिप्रेशन में रहने की ज़रूरत नहीं है, एकदम बिंदास होकर के अपना डॉक्यूमेंट्स Verification फिर से जाके करा ले, Scrutiny करा करके, और आप निश्चिंत हो ले कि आपका आप डॉक्यूमेंट्स एकदम क्लियर हो चुका है। और जिन कैंडिडेट को आपको फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में भाग लिए थे और उनको फिजिकल कट ऑफ के वीडियो मैं शाम तक प्रोवाइड करूंगा, और ये फाइनली कट ऑफ होगा आपको। तो इस प्रकार का और भी video notification time to time पाने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहे। और मैं एक और वीडियो आपको प्रोवाइड करूंगा जो आपको मेडिकल से रिलेटेड होगी, और एक ज्वाइनिंग लेटर कब आएंगे और कितने दिन बाद मेरे डिक्लेयर किए जाएंगे, इससे रिलेटेड भी मैं अपने चैनल पे वीडियो प्रोवाइड करूंगा। तो इस प्रकार मेरे चैनल से जुड़े रहे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड लाइक सब्सक्राइब करते रहे। जय हिंद, जय Bharat, best of luck all my dear subscriber, happy Makar Sankranti.